बोलिए गणपति बप्पा की जय। मूसक पे बैठे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणपति ब्रह्मांड पहुँचे, मूसक पे बैठे गणपति ब्रह्मांड पहुँचे, सरस्वती ने पूजे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणपति कैलाश पहुँचे, मूसक पे बैठे गणपति कैलाश पहुँचे, गौरा ने पूजे गणेश गणेश भोले बाबा, गौरा ने पूजे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणपति अयोध्या में पहुँचे, मूसक पे बैठे गणपति अयोध्या में पहुँचे, सीता ने पूजे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणेश। ऐसे ही आसान भजनों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें। चलिए आगे सुनते हैं भजन। मूसक पे बैठे गणपति मथुरा में पहुँचे, मूसक पे बैठे गणपति मथुरा में पहुँचे, राधा ने पूजे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणेश। मूसक पे बैठे गणपति पहाड़ों में पहुँचे, मूसक पे बैठे गणपति पहाड़ों में पहुँचे, दुर्गा ने पूजे गणेश गणेश भोले बाबा, दुर्गा ने पूजे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणेश। मूसक पे बैठे गणपति घर घर पहुँचे, मूसक पे बैठे गणपति घर घर पहुँचे, भक्तों ने पूजे गणेश गणेश भोले बाबा, भक्तों ने पूजे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणेश गणेश भोले बाबा, मूसक पे बैठे गणेश। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आ, शंकर परिवार में शंकर जी और गौरा जी के पुत्र गण गजानन यानी हमारे गणपति बप्पा और कार्तिकेय हैं जो दोनों भाई हैं और दोनों के जो आ, क्या बोलते हैं सवारी वाहन जो है आ, हम बता दें आपको कि शंकर जी के वाहन हमारे नंदी महाराज हैं और गणपति जी के वाहन हमारे मूसक हैं और कार्तिकेय के वाहन हमारे मोर हैं। और गौरा जी मतलब गौरा जी तो शक्ति का रूप है तो वो शेर की सवारी करते हैं, शेर की सवारी करते हैं। तो जो शिव परिवार है उनमें कौन कौन से वाहन हैं? शिव जी के नंदी हैं और बैल है वो और शेर है और मूसक है और क्या बोलते हैं मोर है। अब देख लीजिए किसके आ, मोर और जो शंकर जी के गले में सर्प रहते हैं तो उसका मोर और सर्प का जो होता है।